जय श्री राम प्रेमी भक्तों। भक्तों, एक कमेंट आया है कि भगवान का नाम केवल एक बार लेने से क्या भगवान की प्राप्ति हो सकती है? बहुत अच्छा प्रश्न है और यह आप जानना चाहते हैं तो ये आपके लिए भी हो सकता है। बड़े ध्यान से सुनने वाला है। अगर ध्यान से सुन लिया और जीवन में उतार लिया तो वास्तव में ही एक बार नाम लेने से भगवान की प्राप्ति हो जाती है। बंधुओं, भगवान का जो नाम है वह अनंत है, अखंड है और सत्य है। वह भगवान का नाम अगर आप जान लेंगे तो वास्तव में भी, वास्तव में ही आपको एक बार लेने से भगवान की प्राप्ति हो सकती है। लेकिन पहले उसको जानना होगा, क्योंकि नाम जप सभी करते हैं और यह कितनी बार सुनाया जा रहा, सुनाया जाता है कि पहले अच्छी तरह समझ लें और जब पूरी तरह से समझ में आ जाए उसे दिल में उतारें और उसका निरंतर अभ्यास करें। देखिए, नाम जप जो होता है वह चार प्रकार से होता है। वैखरी वाणी, मध्यमा, पश्चंती, परावाणी, यानी कि वाणी के द्वारा, उसके बाद होठ और जीभ के द्वारा, उसके बाद मन से और उसके बाद में श्वास के द्वारा, जिसको परावाणी कहते हैं। तो परावाणी पर जब भक्त पहुंच जाता है, पहले उसको वाणी से ही करना होगा, उसके बाद में इसकी ऊंची क्लास में जो वो चढ़ जाता है, जो क्लास पूरी हो जाती है, तो उसके बाद में फिर वो मध्यमा यानी कि होठ और जीभ से करता है। जब वहाँ से भी उसका दिल भर जाता है तो फिर मन पे आ जाता है, और जब ये श्रेणी समाप्त होती है तो परावाणी पर पहुँचता है। जब उसका भाग्य उदय होता है तभी वह परावाणी पर पहुँचता है भक्त। और परावाणी पर पहुँचने के बाद में वह जब उसमें निरंतरता और एकाग्रता ले आता है तो उस नाम को जान पाता है जो अनादि है, अनंत है, अखंड है, और वो परावाणी से ही प्राप्त होता है।
क्योंकि पहले जो उपदेश किया जाता है, जो स्कूल में पहले पढ़ाई पढ़ाई जाती है, वो नर्सरी और एल के जी शुरू होती है। तो वैसे तो वाणी से शुरू करते हैं तो वह भी नर्सरी एल के जी है, लेकिन जब परावाणी में पहुंच जाते हैं, जब संस्कार उदय हो जाता है, जब उनका वाणी से, होठों और जीभ से, मन से मन भर जाता है, तो परमात्मा कृपा करते हैं, किसी गुरु के द्वारा परावाणी का उपदेश प्राप्त कराते हैं। उसके बाद में भक्त को क्या करना चाहिए, उस परावाणी में इतना अभ्यास करें कि वो उनके जीवन में एक वो चीज़ बन जाए कि वही है, बाकी उसके अलावा कुछ है ही नहीं। तो जो हमारी श्वासें हैं वह परावाणी का विषय है और श्वास सबके अंदर निरंतर चल रही है। तो ये जब उपदेश किसी गुरु से प्राप्त हो जाता है तो उसके अंदर ही वह छुपा हुआ नाम है जो आदि है, अनंत सत्य है। वो इस तरह से उसके अंदर घुला हुआ है जैसे दूध के अंदर मक्खन। उसके लिए प्रक्रिया करनी पड़ती है। पहले दूध को गर्म करना पड़ता है, फिर उसको जमाना पड़ता है, फिर बिलोना पड़ता है, तो मक्खन निकल जाता है। लेकिन आप अगर ऐसे देखना चाहें दूध के अंदर आपको मक्खन नज़र नहीं आएगा, लेकिन यह प्रक्रिया जो हमने बताई ये करेंगे आप तो मक्खन निकल आता है। ऐसे ही जब परावाणी का उपदेश कोई गुरु करते हैं, वो समझा भी देते हैं कि आप इसके अंदर पहले निरंतरता लाएं, श्रद्धा रखें, विश्वास रखें और भाव भी रखें। इन तीनों प्रकार से अगर आप इसका अभ्यास करते हैं और निरंतर करते हैं तो आपके अंदर एकाग्रता आ जाती है, और जब एकाग्रता आती है तो उस सत्य नाम का, अखंड अनंत नाम का अनुभव हो जाता है। और जब उसका अनुभव हो जाता है तो उस नाम को एक बार लेने से ही, एक बार के जप से ही भगवान की प्राप्ति हो जाती है, निसंदेह है। आशा करते हैं आप समझ गए होंगे। आप इस तरह से अपने जीवन में नाम जप अवश्य करें और अपना कल्याण करें और भगवान की प्राप्ति करें। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम।